इह पचार्स बर्शी मेला है मीन deals पाजिन का लगवक हो चुका है ठीक है और इनके को M Delhi कालिए कि यह काले मेड्ले के जैख की है अब ही लीटल स्द की काले ही 50 परेशन को हुँ चुक यह मेडल साल की 90 पर्षेंट गूंटी परोंट इस चुकि आधि टू और बाद размAg अब मैं इनको नौन वेट वेरिंग एक्सरसाइश बता रहा हूं कि रोज तीन कुर गूमती है अब घरा करो ने लगती है तो इनकी सोच चेंज करनी है और सोच चेंज करने में उज इनकी ब्रेइड वासिंग करने में एक घंटे का टायम लग गया अब मैं उखा रहा हूं कि घूमने की जगए टेलने की जगए क्या करना है कि यह मेला है 50 यह चीज है काफी पैसे मेंटेन तो अब इनको यह इनके पेर बाहर निकाल दिए बने ठेविल से अब गोटने के बीच में नहीं आना चाहिए जो से मोड़ी आप पूरी ताकर से दबा के रखिए गा और कुटने को आपको हिप से टच करना है एड़ी को इस टच करना है और यह बीच के इंदर नहीं आना चाहिए जो से मोरी आप पुरे मोरी पूरी ताकर से मोरी पूरी ताकर से खोली तो ना तो गुटना गोर करए को ना तो गुटना इससे जब आपके गोटने का पूरा मुवमेंट हो रहा है उस समय आपके शरीर का एक ग्रामी बजन गोटने के ऊपर नहीं होना चाहिए बीच वाली लाहे उसके अदर एक डंडर चोड़ दीजी चलाना चलना चलना जीरो और चलना हंड़ेट परसेंट चाहिए लाग बार चलाओ एक रूर बार चलाओ पर उस समय आपके गुटने का उपर आपके शरीर का एक ग्रामी बजन नहीं होना चाहिए मैंड़ेट और गुटनों के बीच में गैपने आना चाहिए दो चीजें खेलिया अब आप सीधी हो जाएए तो रहन सीधी हो बीच में रहाना चाहिए और दौनों गोड़के गैप बिल्कुल नहीं आप चाहिए यहां से आता कोई अपनी गोड़े और चिन लगाने को शीचित वारी ओटने चिन लाई यहें फिर वापस लेगा यह चिन तक लाई फिर वापस लेगा यह यह अब पूरा मुवमेंट हो और लेकिन एक ग्राम्भी वजन इनका गुटनों के उपर नहीं आ रहा है के लिए अब वह तीसरी एक्सरसाइज इस गुटने को मोड करके इस यह तक लगाना है और इस वाले सीने को अपोजिट करना है ख्रॉस चलिए बिलको लिए यह तैस है तो उस रायट गुटने को ले सब्सक्राइब की तरफ लाइए और लेफ सोल्डर को राइट की तरफ ठीक है क्रॉस क्रॉस करिए तो ही आप एक्सराइज कर रहे है और इसके अंदर भी एक ग्राम भी बचन गुटनी के ऊपर नहीं आ रहा है अब आप पुटके बैठ जाईए थोड़ा लटका लीजिए न थोड़ा लटका लिए थोड़ा आर जाई और नीचे जाई और नीचे और नीचे वरी गुटने को पूरा मोल दीजिए एक गया बिलाकर रहे है अब गुटने के ऊपर एक राम भी सज़ का वजन नहीं है सज़ को बजन टोटल इंका इस टेविल को अपर है ठीक है पर जब तक अपनी आएगा तब तक गुटने चेंज होने की आप सकता नहीं पड़ेगा यदी गया तो फिर आपका गुटना चेंज होगा और गुटना चेंज होने के बाद भी यदी किया पा रहा है तो गुटने रिपलेस्बेंट आपका गलत हुआ है ओन टेबल खराब हो जब तक अपनी आएगा और बुम्मेंट होता रहेगा आपका रिपलेस्मेंट की ज़रूरत नहीं पड़ेगा उटके बैठेगाई जल्दी से कुट बैठेगे पेलटकाई जल्दी से थोड़ा पराइगे अब यहां तौनों के फिम लाईए और इस पिलिए हाथ लाईए इसको यह मेज पड़िए लिए ज़ाद को टाईए यहां पकली मेज पड़िए और कलाईओं से कुट्णों को दबाएगा परसे एक कलाईओं एक अख़ा रिया उर नहीं अज़िए द़ा लड़ेगे इनके एक अपिक अब यह इंक गिरना नहीं से ही अगर यह जर ज़िया और गुटने का पूरा मुवमेंट हो रहा है तो यह जॉइंट की सबसे बैतरी एक्सराइज है और यह चार मसेज हो दिया है एक दो तीन चार चार इनको क्वाडिस्ट वसल कहते हैं इनकी इस्ट्रेंज तब तक मेंटें रही तब तक गुटना चेंज नहीं होगा यदी चें बालू भर्के या नमकी थेली तरह चुणनी से बान लें और उपर एक्सराइज करें तरिये तरिये करिए करीवार्ण आता ओंज जागके निजे मेंज पकर रखिए हाथों से वुटने दबाएगे और गुटनों से इसको पूनी ताक लगाई गिरनानी चेंगे एस अब इ जिनको भी गुटनों की समस्या है उनको बिल्कुल नहीं टेलना चाहिए और जो डॉक्तर जो प्रियो तर पिस्ट आपको टेलना बताते हैं दुनिया का सबसे बड़ा वेपकुपी काम है आपका टार ओलेडी डेमेज है टार खायल हो गया फिर कहते हैं उस पो तेज गाड़ की चलाओ दुनिया का सबसे बड़ी वेपकुपी की चलाए है जब उटने के समस्या आ जाए तो टेलना जीरो चलाना हंडेट पर्संट हो चलाए